हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। 20 दिसंबर 2020 यानी आज ही फॉरेस्टर का एग्ज़ाम ख़त्म हो चुका है और आज मैं एक से लेकर सौ तक क्वेश्चन आपको कराने वाला हूँ और यही क्वेश्चन आपके परीक्षा में आया था, तो अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा इससे मिलान कर कर। जहाँ तक है सभी क्वेश्चन का आंसर मैं सही सही बता रहा हूँ। अगर कोई क्वेश्चन में डाउट होगा तो आप कमेंट में लिख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन ये देखिए कि जो कैलिफोर्निया है ये उत्तरी अमेरिका के तट पर स्थित है। तो उत्तरी अमेरिका देखिएगा, उत्तरी अमेरिका के यहाँ ये पश्चिमी तट पर मिलेगा। उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी तट पर यह स्थित है कैलिफोर्निया, ये याद रखिएगा। तो ये हो जाएगा आपको पश्चिमी तट पर। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, क्वेश्चन नंबर दो था कि निम्न में से किसका उद्देश्य बाल श्रम मुक्त समाज से था। तो बाल श्रम मुक्त समाज का जो उद्देश्य है ये किसका था, तो ये था आपको लक्ष्य, लक्ष्य, लक्ष्य संस्था है, इसका ही उद्देश्य है बाल श्रम मुक्त समाज से, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तीन है कि मई 2020 में भारत के किस शहर ने जहरीले गैस का रिसाव का सामना किया। आप देखे भी होंगे न्यूज़ में भी, ये था आपको विशाखापट्टनम, विशाखापट्टनम था, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चार था कि भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में 1942 गांधी जी द्वारा आंदोलन चलाया गया, तो 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत किया गया था, ठीक, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि उच्चतम न्यायालय के न्यायिक पूर्वावलोकन की शक्ति किस अनुच्छेद के अंतर्गत है, तो न्यायिक पूर्वावलोकन आर्टिकल एक सौ सैंतीस के अंतर्गत आता है उच्चतम न्यायालय में, सुप्रीम कोर्ट का। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए कि बिहार के किस भाषा को संवैधानिक दर्जा प्राप्त है, तो मैथिली जो है ये आठवीं अनुसूची के बाईस भाषाओं की सूची में इसे शामिल किया गया है, तो मैथिली हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन जो है कि निम्नलिखित में किसने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को राष्ट्रीय क्रांति नेशनल रिवोल्ट घोषित किया, तो ये जो थे ये बेंजामिन डिजरैली थे, ये याद रखिएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट है यहाँ पर कि वर्ष 2020 में रोजर पेनसोरे, रोजर पेनसोरे को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला था। मैंने बोला भी था कि नोबेल पुरस्कार देख कर जाइएगा, ये भौतिक विज्ञान के क्षेत्र में इनको मिला था, ठीक। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ देखते हैं कि वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के दूसरे स्थान पर सर्वाधिक जनसंख्या वाला, देखिए जब जनगणना 2011 दे देता है तो आपको दूसरा स्थान पूछता है, तो आपको ये ध्यान से क्वेश्चन लगाना होगा। इसमें आपको दिल्ली हो जाएगा, पहले पर मुंबई था जो 2011 की जनगणना के अनुसार जो मोस्ट पॉपुलेट सिटी था भारत में, और दूसरे पर दिल्ली था। क्वेश्चन नंबर दस देखिए कि अटल पेंशन योजना किसके भलाई के लिए शुरू किया गया था, तो ये शुरू किया गया था असंगठित क्षेत्र के कामगारों के लिए, अनऑर्गेनाइज सेक्टर वर्कर के लिए ये शुरुआत किया गया था अटल पेंशन योजना। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए कि महात्मा बुद्ध द्वारा अपना प्रथम प्रवचन किस, जिसे धर्मचक्र प्रवर्तन कहा जाता है, कहाँ दिया गया था, तो ये सारनाथ में दिया गया था, वाराणसी के निकट सारनाथ में पहला प्रवचन दिए थे। क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं कि संसदीय शासन का मूल सिद्धांत है, तो संसदीय शासन का मूल ही सिद्धांत है सामूहिक उत्तरदायित्व, सामूहिक उत्तरदायित्व है, बारह के आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं यहाँ पर है कि विश्व के सबसे लंबा बांध कौन सा है, तो विश्व के सबसे लंबा या भारत के सबसे लंबा बांध पूछे, ये दोनों में हो जाएगा हीराकुंड बांध, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए कि जो जोगेंद्र सिंह युद्ध स्मारक का उद्घाटन हुआ था ये किस आपको राज्य में हुआ था, तो ये आपको सबसे पूर्वी राज्य आपको चले जाइएगा यहाँ पर, कहाँ पर, तो ये आपको अरुणाचल प्रदेश में।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए कि राइट टू प्रॉपर्टी मीन्स कि ये तो क्वेश्चन मैंने आपको कराया भी था कि जो संविधान में सात मौलिक अधिकार थे उसमें से सातवां मौलिक अधिकार संपत्ति का अधिकार को आर्टिकल तीन सौ ए में डाल दिया गया, जिसे लीगल राइट बना दिया गया। तो लीगल राइट मीन्स कि यहाँ पर कानूनी अधिकार बना दिया गया, सी हो जाएगा यहाँ पर। यहाँ पर देखिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन अगर धुंधला दिखाई देगा तो मैं पढ़कर सुनाऊंगा। अब यहाँ से स्टार्ट होता है आपका रीजनिंग स्टार्ट होता है, और जो मैथ था पंद्रह क्वेश्चन आने वाला था वो था, ठीक। मैंने बोला था कि ग्राफ से पांच क्वेश्चन रिलेटेड आपको देंगे, तो देखिए ग्राफ से क्वेश्चन दिया हुआ है। अब यहाँ पर जो भी ग्राफ से क्वेश्चन था मैं बस उसका आंसर बताते चल रहा हूँ, अपना मिलान आप कर लीजिएगा इसे रोक कर, ठीक। इसे रोक कर आप कर सकते हैं। देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन था कि किस वर्ष दो उत्पादों के मूल्य में वृद्धि जबकि तृतीय उत्पाद में मूल्य में कमी हुई है, तो ये जो हुआ है ये हुआ था दो हज़ार चौदह में। दो हज़ार चौदह दो हज़ार तेरह में कंफ्यूजन होगा, लेकिन जैसा क्वेश्चन सेट किया गया है, जैसा आंसर बता रहा है वो दो हज़ार चौदह ही होगा, इस बात को ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि किस उत्पाद की कीमत में पिछले साल के दौरान बढ़ने की अधिकतम प्रतिशतता देखने में, तो बढ़ने की अधिकतम प्रतिशतता जो दिखने को मिला है ये आरा लकड़ी को मिला है। यहाँ पर देख सकते हैं आरा लकड़ी को जो मिला है ये सीधे यहाँ पर आप देख सकते हैं बढ़ने की प्रतिशतता मिला है, ठीक। आगे चलते हैं, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर अठारह कि किस वर्ष में सभी तीनों उत्पादों के मूल्य में वृद्धि हुई है, तो तीनों उत्पादों के मूल्य में वृद्धि हुई है, ये किस वर्ष हुई है ये आपको बताना है। तो ये हुआ है दो हज़ार बारह में, ठीक। अट्ठारह के आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर बी हो जाएगा। यहाँ पर दो हज़ार बारह में देखिएगा कि तीनों का हुआ है। यहाँ पर देखिए ये, ये यहाँ से, यहाँ से बड़ा है, यहाँ से ऐसे बड़ा है और यहाँ से ऐसे बड़ा है, ठीक। तो ये दो हज़ार ग्यारह यहाँ पर नहीं लगाना है, दो हज़ार बारह होगा, ठीक, क्योंकि दो हज़ार ग्यारह तो ऑप्शन में ही नहीं था, इस बात को ध्यान में रखिएगा। यहाँ पर देख लीजिए दो हज़ार बारह होगा। एक साल जो लोग सोच लेते हैं कि ये जहाँ पर बढ़ रहा है ना वो इसके एक, एक पीछे लिया जाता है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। उन्नीस देखिए कि लकड़ी के लट्ठे के प्रति क्यूबिक मीटर की कीमत में अधिकतम बढ़ोतरी प्रतिशत है, तो अधिकतम बढ़ोतरी जो होगा यहाँ से देखिएगा कि जो लकड़ी के गट्ठे में अधिकतम बढ़ोतरी यहाँ पर होगा, यहाँ से देखिए तीन परसेंट ऐसे बढ़ा है, तीन बटा में अठारह इंटू हंड्रेड कीजिएगा तो ये छतरी अठारह और यहाँ से ये सोलह पॉइंट सिक्स सिक्स आ जाना चाहिए आंसर, ठीक, डी हो जाएगा। आगे चलते हैं। देखिए मैंने कल ही आपको रात को बता दिया था कि मैथ जो आएगा आप धूमधाम से मैथ कर सकते हैं, और जितना लोग डर गए थे कि मैथ पूरा ट्वेल्थ लेवल का पूरा अंदर का देगा, ऐसा नहीं दिया था। और बायोलॉजी भी अच्छे खासे आप किए होंगे बायोलॉजी का भी प्रश्न, तो ऐसा कुछ प्रश्न था नहीं, बस ये था कि बहुत लोग मैंने बोला था कि वही गलती करेंगे जो मैं पहले ही बताता हूँ, जानते हुए जो क्वेश्चन जान रहे उससे थोड़ा बहुत गलती कर रहे हैं। पाँच से छः क्वेश्चन ऐसे हैं कि जो जानते हुए भी लोग गलती किए हैं। क्वेश्चन नंबर देखिए, क्वेश्चन नंबर बीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बीस क्या कर रहा है यहाँ पर देखिए कि दो संख्याओं का योग अस्सी है, यदि बड़ी संख्या छोटी संख्या से चार गुनी से पाँच अधिक है तो छोटी संख्या क्या है, तो छोटी संख्या आपको पंद्रह हो जाएगा और बड़ी संख्या पैंसठ हो जाएगा, जो कि छोटी संख्या के चार गुनी से पाँच बड़ी हो जाएगा या ठीक। तो यहाँ पर छोटी संख्या पूछ रहा है तो यहाँ पंद्रह मिस की सी हो जाएगा इसके आंसर। देखिए क्वेश्चन वही था, बस इधर उधर बदल दिया था ऑप्शन उसन। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए, क्वेश्चन नंबर ये इक्कीस मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, ये क्वेश्चन जरूर बनाकर आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं कि इसका आंसर क्या होगा, आपने क्या बनाया है, ठीक है, आ, आपके ऊपर। देखिए एक एक क्वेश्चन जो होगा ना वही आपको एग्जाम निकलवा सकता है, एक क्वेश्चन आपको एग्जाम निकलवा सकता है, तो इसका आप आंसर कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं अगर आप जानते हैं तो, ठीक। इसे मैं आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ कि आप ये क्वेश्चन बनाए हैं कि नहीं, क्योंकि काफ़ी लड़कों से मैंने पूछा तो बोला कि हमने ये क्वेश्चन नहीं बनाया है। अब आपसे मैं पूछ रहा हूँ कि क्वेश्चन बनाया है कि नहीं, ठीक। क्वेश्चन नंबर बाईस देखते हैं, क्वेश्चन नंबर बाईस क्या कर रहा है, मैं इसका आंसर बता दूंगा, ठीक, ये मैं इसका आंसर आपको बता दूंगा, जब भी आप लोग कमेंट कीजिएगा मैं आंसर इसका उसी समय दे दूंगा सबको।
क्वेश्चन नंबर देखिए बाईस दे कि दिए गए विकल्पों में से उस शब्द का चयन कीजिए जो अन्य से भिन्न है। तो अन्य से भिन्न इसमें क्या होगा, पृथ्वी ग्रह है, बुध ग्रह है, यहाँ पर मंगल ग्रह है, लेकिन सूरज क्या है, एक तारा है, ठीक। तो सूरज यहाँ पर डिफरेंट हो जाएगा, बाईस के सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेईस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस था कि कुछ किसी विद्यालय में पचपन परसेंट विद्यार्थी लड़के हैं तथा शेष मिसकी पैंतालीस परसेंट शेष हो गया, और यहाँ पर दे रहा है कि यहाँ पर बालिकाएं हैं, यहाँ पर लड़कियों की संख्या परसेंट में कितना हो गया पैंतालीस, और संख्या में यहाँ पर दे रहा है नौ सौ, तो ये पैंतालीस दूनी के नब्बे ये हो जाएगा, और यहाँ पर ये हो जाएगा, यहाँ पर हंड्रेड से गुणा कीजिएगा तो ये दो हज़ार आ जाएगा, ठीक। दो हज़ार में से नौ सौ घटा दीजिए तो ग्यारह सौ लड़की की संख्या आ जाएगा। लड़की की संख्या पूछ रहा था तो लड़की की संख्या ग्यारह सौ हो जाएगा। यहाँ पर देखिए इसका निकालना था, देखिए इसका वैल्यू निकालना था, ये था वह ये ये था, ठीक। तो मैंने आपको जो क्वेश्चन लोग भेजे थे वो थोड़ा अजीब टाइप से क्वेश्चन भेजे थे, तो ये क्वेश्चन जो था इसे आप बनाइएगा ना तो ये दो बटा में ग्यारह आएगा, ठीक। ऐसे भाग देकर भी आप इसका आंसर ला सकते थे, ऑप्शन से भी चलते ना तो ये वाला आंसर ला सकते थे। ये रेकरिंग कहलाता है, रेकरिंग में इसकी रिपीट करता है संख्या तो उसके ऊपर रेकरिंग दे दिया जाता है, ठीक। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर देखिए पच्चीस, देखिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस में फिगर वाला क्वेश्चन था, ये तो ढाई देनी आप लोग लगाए होंगे, छः भुजा वाला, पाँच भुजा वाला, चार भुजा वाला, और फिर यहाँ पर तीन भुजा वाला हो जाएगा त्रिभुज, ठीक। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखिए ये जो था ना, ये इसमें से दो ऑप्शन तो आप देख ही कर खत्म कर देते, क्योंकि मैंने बोला था कि जो आपको मिरर में क्या होता है कि सामने से रहेगा तो लेफ्ट राइट हो जाता है और पानी में ऊपर के नीचे बस होता है, ठीक। तो ये जो ये जो है ना नीचे देखिए दो दो ऑप्शन में दे दिया है, यहाँ पर भी नीचे दिया है, यहाँ पर, तो ये तो ऐसे ही खत्म हो गया, ठीक। और फिर यहाँ पर आप देखिएगा कि ये वाला जो है ना इसी में आपको मेन दिया है, ठीक, ये वाला में तो बी आंसर हो जाएगा, इसमें नहीं बी आपका आंसर हो जाएगा, ठीक, ये ध्यान से लगा लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है कि सही विकल्प चुनिए। ये देखिए मैं पढ़कर आपको सुना देता हूँ, ये क्वेश्चन पढ़कर धुंधला दिखाई दे रहा होगा काफी, मैं सुना देता हूँ। हवा दिया है, वायुमंडल दिया है, तो पानी क्या होगा, महासागर हो जाएगा। बी में था, या आपका ऑप्शन देख लीजिएगा, महासागर होगा, ठीक। फिर चेयर था, चेयर को क्या लिखा हुआ है यहाँ पर जी एल ई एम भी लिखा हुआ है, तो टेबल को कैसे लिखा जाएगा, ये आपको क्वेश्चन था। तो टेबल को कैसे लिखिएगा, ये आपको आराम से ये क्वेश्चन बन सकता था। टेबल का आप बनाए होंगे तो X E F P I ऐसे आप बनाए होंगे, ठीक। ये आंसर आ जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसमें answer X E A F P I यहाँ पर ए ऑप्शन में दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखिए क्या दे रहा है कि मेरी आयु मेरे भाई की आयु से दुगनी से दो वर्ष कम है, यदि अठारह वर्ष के मैं हूँ तो मेरे भाई की आयु क्या हो जाएगा, तो मेरे भाई के आयु से मैं दुगनी, मेरे भाई की दुगनी आयु से मैं दो वर्ष कम हूँ, ठीक। कहने का मतलब कि अगर हम दस वर्ष मान लें, इसके भाई की आयु दस वर्ष, तो दस दुनी की क्या हो जाएगी, इसकी भाई की आयु बीस वर्ष हो जाएगा, और इसकी दुगनी से दो ये कम है तो ये हो जाएगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, दस वर्ष हो जाएगा, इसकी भाई की आयु दस वर्ष हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर देखिए, क्वेश्चन नंबर तीस देखिए, ये आपको क्या था कि श्रृंखला के आगे वाला पद बताना था, तो क्वेश्चन नंबर तीस का श्रृंखला के आगे वाला पद वाई हो जाएगा। यहाँ ए दिया है, डी दिया है, आई दिया है, पी दिया है, तो यहाँ से आपके क्या किया है, तीन बढ़ाया है, फिर पाँच बढ़ाया है, फिर सात बढ़ाया है, यहाँ से नौ बढ़ाएगा तो सोलह में नौ जोड़ेगा तो क्या हो जाएगा, पच्चीस में इसकी पच्चीसवां पर आपको वाई आता है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर देखिए, क्वेश्चन नंबर इकतीस यहाँ से आपको शुरुआत होता है। क्वेश्चन नंबर इकतीस क्या है, देखिए मैं पढ़कर आपको सुना, निम्नलिखित में से कौन, यहाँ पर देखिए, हाँ ये क्वेश्चन था कि निम्नलिखित में किसका तरंगदैर्ध्य बहुत न्यूनतम होता है, ठीक। यहाँ पर अलग अलग थे, और रक्त किरण थे, एक्स किरण थे, अलग अलग किरण दिए थे, तो किसका तरंगदैर्ध्य जो है किस किरण का कम होता है, ये क्वेश्चन नंबर इकतीस में था। मैं पढ़कर सुना देता हूँ, बस यही थोड़ा सा क्वेश्चन धुंधला हो गया है। तो इसका तरंगदैर्ध्य था, तो यहाँ पर सबसे कम जो होता है ना ये गामा किरण का होता है, ये याद रखिएगा, पूछ देता है आपसे, अगर ऑप्शन होगा तो आप लगाए होंगे। चलते हैं आगे चलते हैं, ठीक। ऐसे क्वेश्चन अगर देता है तो आपको जरूर लगा लेना है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर देखिए, क्वेश्चन नंबर बत्तीस है कि प्रकाश के विवर्तन की घटना, देखिए ये क्वेश्चन था कि प्रकाश के विवर्तन की घटना दर्शाती है, तो प्रकाश के विवर्तन की घटना जो दर्शाती है ये आपको प्रकाश को तरंग के बारे में बता दर्शाती है, ठीक, ये याद रखिए। क्वेश्चन नंबर तैंतीस जो था, देखिए ये सब क्वेश्चन मुझे उतना नहीं धुंधला दिखाई दे रहा था, इसलिए मैं आपको जो बता रहा हूँ, बस अगर उस उस टाइप का ऑप्शन होगा तो आप मिला लीजिएगा, ठीक। ये बोल रहा था कि यदि कोई, यहाँ पर देखिए ये दिया है कि यदि कोई प्रकाश सघन माध्यम से विरल माध्यम में, तो सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाना है तो अभिलंब से ये दूर हटता है, ठीक, ये दूर हटता है, तो ये अगर ऑप्शन में आपका होगा तो आप लगा लेंगे, ठीक। अब यहाँ पर चौंतीस वाला साफ साफ दिखाई दे रहा है कि एसआई यूनिट ऑफ एनर्जी, ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या होता है, तो वो होता है जूल, ये तो मास्टर वीडियो में भी मैंने कराया था। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पैंतीस है कि निम्नलिखित में किस धातु की ऑक्साइड बनने की प्रवृत्ति सबसे ज़्यादा है, तो किसके सबसे ज़्यादा है, तो सी ए हो जाएगा, कैल्शियम के सबसे ज़्यादा हो जाएगा, ठीक, सी ए का हो जाएगा, यहाँ पर ऑप्शन में सी ए दिया है ना, तो यहाँ सी ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देखिए, क्वेश्चन नंबर छत्तीस मैं आपके ऊपर छोड़ देता हूँ, लेकिन इसका आंसर जो होना चाहिए ये आपको रिमेन इन्फेक्टेड होना चाहिए, बाकी ये आप खुद बनाइएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस देखिए कि ये दिया हुआ है कि इसमें हाइड्रोजन की ऑक्सीकरण संख्या क्या होगा, तो यहाँ पर दिया है ना हाइड्रोजन की ऑक्सीकरण संख्या, ये आपको क्या होगा ये बताना है क्वेश्चन नंबर सैंतीस, तो इसमें जो हो जाएगा ये माइनस वन हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। सी ए एच टू में आपको हाइड्रोजन की ऑक्सीकरण संख्या माइनस वन हो जाएगा, ये याद रखिएगा। सैंतीस का आंसर जो हो जाएगा डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस देखिए, क्वेश्चन नंबर अड़तीस दे रहा है कि खुली श्रृंखला वाले हाइड्रोकार्बन में जिन्हें सीसी बॉन्ड होता है कहलाते हैं, तो ये सी डबल बॉन्ड जो होता है ना ये क्या कहलाते हैं, एल्कीन कहलाते हैं, और जो आपको मीथेन होता है उसमें सिंगल, मीन्स कि एल्केन में आपको आपको सिंगल वाला होता है, ठीक। तो ये अड़तीस का आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए, क्वेश्चन नंबर उनतालीस है देखिए कि उस यौगिक का चयन करिए जिससे अक्रिय हाइड्रोजन हो, उस यौगिक का चयन कीजिए जिसमें अक्रिय हाइड्रोजन हो, ये आपको बताना है, ठीक। तो ये आपको बताना है इसका कि अक्रिय जो हो, होगा उसमें बोल रहा है कि अचक्रीय, अक्रिय नहीं दे रहा है, अचक्रीय विच एसाइक्लिक हाइड्रोजन, ठीक, ये आपको बताना है, ठीक। क्वेश्चन नंबर चालीस देखिए, चालीस कौन से बहुलक गर्म करने पर मृदु नहीं होता, मृदु नहीं होता कौन से बहुलक है जो गर्म करने पर मृदु नहीं होता, तो बेकेलाइट, ये क्वेश्चन पहले भी पूछा चुका है, तो चालीस का आंसर ए हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर इकतालीस क्या कह रहा है कि संग संलग्न की गुप्त ऊष्मा, तो संलग्न की जो गुप्त ऊष्मा होती है ना क्या होती है, ठोस द्रव अवस्था में परिवर्तन के लिए गुप्त ऊष्मा, ये याद रखिएगा, ठोस द्रव अवस्था में परिवर्तन के, ठीक। जो लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन होता है ये वाला होता है, तो इकतालीस का आंसर ए हो जाएगा। अब यहाँ पर आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर बयालीस है कि बांध में संग्रहित जल उधार, तो बांध उंध होता है ना, ये पहले बताया था मैंने कि बांध में जो हो जाएगा ये आपको स्थित पानी स्थिर रहता है, तो इस, ये आपको क्या हो जाता है, स्थितिज ऊर्जा हो जाता है, यहाँ पर डी हो जाएगा स्थितिज ऊर्जा, ठीक, आपको पोटेंशियल एनर्जी। विद्युत शक्ति का मात्रक होता है, विद्युत शक्ति का मात्रक क्या होता है, ये तो आप आराम से लगाए होंगे, अगर ये नहीं लगेगा तो क्या लगेगा, वाट होता है, ठीक।
क्वेश्चन नंबर चौवालीस देखिए कि गति के तीसरे नियम के अनुसार बल और प्रतिबल, जो गति के तीसरे नियम है ये आपको दो ऑब्जेक्ट पर लगते हैं लेकिन एक दूसरे के अपोजिट लगते हैं, ठीक। ये बना लीजिएगा चौवालीस का, ये जो है विपरीत दिशाओं में अलग अलग वस्तुओं पर कार्य करते हैं, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है कि एनोट्रोपिक इकाई है, तो एनोट्रोपी के जो इकाई है ये आपको ये ए वाला ऑप्शन हो जाएगा, ए वाला जो ऑप्शन हो जाएगा ये एनोट्रोपी की इकाई है, ठीक। तो ये याद रखिएगा, पैंतालीस के आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस देखते हैं कि हाइड्रोजन परऑक्साइड है, हाइड्रोजन परऑक्साइड क्या है? तो हाइड्रोजन परऑक्साइड एक ऑक्सीकारक और अपचायक दोनों है, ऑक्सीकारक अपचायक दोनों है, ठीक। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस में ये जो है कि उस समीकरण को छाटिए जो कि वोयल के नियम और चार्ल्स के नियम के बीच संबंध स्पष्ट करता है। तो वोयल के नियम और चार्ल्स के नियम के बीच जो संबंध स्पष्ट करता है वो सबसे इसमें सटीक कौन हो जाएगा? तो ये हो जाएगा डी इसका आंसर, ठीक। डी डी आप लगा लीजिएगा, ठीक। सैंतालीस का आंसर डी हो जाएगा। आगे चलते क्वेश्चन नंबर अड़तालीस देखते हैं कि डोपलर प्रभाव के अनुसार जब स्रोत परीक्षक की ओर चलता है, जब स्रोत परीक्षक की ओर चलता है यहाँ पर तो चलता है तो वह तो क्या होता है, तो उसको ज़्यादा आवृत्ति की ध्वनि सुनाई देती है, ठीक, ये याद रखिएगा। तो यहाँ पर क्या higher frequency as that of the source हो जाएगा। अड़तालीस के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर सी हो जाएगा, स्रोत से ज़्यादा आवृत्ति मापता है। क्वेश्चन नंबर उनचास देखते हैं। क्वेश्चन नंबर उनचास देखते हैं चुंबकीय क्षेत्र का, ये भी आपको एसआई यूनिट से ही मात्र तीन क्वेश्चन दिया था। तो चुंबकीय क्षेत्र का जो मात्रक होता है ये क्या होता है, ये आपको बताना है। तो ये जो होता है ये होता है टेस्ला, टेस्ला वैज्ञानिक, महान टेस्ला वैज्ञानिक थे। क्वेश्चन नंबर पचास है कि एक श्वेत के प्रकाश, अब ये क्वेश्चन का है नहीं बना होगा आपको, जो श्वेत के प्रकाश प्रिज्म से होकर गुजरता है तो ये सात रंगों में विभक्त हो जाता है, ठीक, ये कितना, सात रंगों में। अब ये वाला क्वेश्चन जो था ये ग्राफ वाला क्वेश्चन था कि निम्न में से किसी एक समान त्वरण यूनिफॉर्म जो है ना एक्सीलेशन जो होगा, तो यूनिफॉर्म एक्सीलेशन में क्या होता है, वेलोसिटी ये होता है और द टाइम, और बीच वाला जो होता है ना ये पैंतालीस डिग्री वाला यही हो जाता है आपका, ठीक। तो यहाँ पर ये पैंतालीस डिग्री जो होता है ये आपको बनेगा, ये आपको यूनिफॉर्म एक्सीलेशन बनता है। क्वेश्चन नंबर बावन देखिए कि दृश्य प्रकाश की आवृत्ति जो विजिबल आपको लाइट है ना उसकी जो आपको फ्रीक्वेंसी होती है ये आपको 400 से साढ़े सात सौ, मीन्स कि यहाँ पर 700 दिया हुआ है तो 400 से सात सात सौ एन एम हो जाएगा, यहाँ पर आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरपन देखिए, क्वेश्चन नंबर तिरपन है कि यदि स्प्रिंग में धारा प्रवाहित की जाती है तो स्प्रिंग आपस में संकुचित होती है, देखिएगा कि वो कंप्रेस होते हुए दिखाई देगी, ठीक। तो तिरपन के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर बी हो जाएगा, संकुचित। क्वेश्चन नंबर चौवन है यहाँ पर the number of S S bond in sulphur trioxide trimer, sulphur trioxide अगर ट्रिमर दे देता है एस थ्री ओ नाइन और इसमें पूछ देता है कि इसमें कौन सा बॉन्ड है, तो ये आपको ये पूछ रहा है कि एस एस बंध की संख्या कितना है, तो एस एस बंध की संख्या यहाँ पर शून्य हो जाएगा। अगर यहाँ पर जैसे ही ट्रिमर देता है तो चौवन का आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर लगा लीजिएगा, यहाँ पर शून्य हो जाएगा, ठीक। आगे चलते क्वेश्चन नंबर पचपन है कि C S three C O N H two example ये किसका है, तो ये तो एमाइड का एग्जाम्पल है, ये कहाँ गया आपको एमाइड एन एमाइड एग्जाम्पल, ठीक। तो ये सी लगा लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर छप्पन है कि ड्राई आइस क्या होता है। ड्राई आइस जो होता है ये आपको सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड होता है, सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को ड्राई आइस बोला जाता है, ये देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर संतावन देखिए कि गैस अणु की औसत गतिज ऊर्जा सीधे अनुपातिक होती है, तो ये टी के सीधे अनुपातिक होती है, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर अंठावन है कि एथिलीन से एथिल क्लोराइड का निर्माण किसका उदाहरण है, तो एथिलीन से एथिल क्लोराइड का जो निर्माण है ये किसका उदाहरण है, ये आपको बताना है। तो ये जो उदाहरण है यह है उन्मूलन का, मीन्स की एलिमिनेशन का है, एलिमिनेशन, ठीक। आपको जो ethyl chloride from ethylene is example हो, इसकी एथिलीन से एथिल क्लोराइड का निर्माण किसका, तो उन्मूलन का, एलिमिनेशन। क्वेश्चन नंबर उनसठ देखिए कि ये पॉलिस्टर ऑफ पेरिस हार्ड कब होता है, तो पॉलिस्टर ऑफ पेरिस में जब इसकी पानी मिलकर ये हार्ड बनाता है, पानी सब क्रिया कर कर, ठीक, तो उनसठ के आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर साठ देखिए, क्वेश्चन नंबर साठ ये तो सबको ईजी और हार्ड भी था, अगर समझ गए तो ईजी है और नहीं समझे तो हार्ड हो जाएगा। बस इसमें पूछ रहा था कि जो वर्कडन किया गया है ना कार्य, उसका सही संबंध, तो वर्कडन में कहीं ना कहीं डिस्प्लेसमेंट आता है, तो कहीं ना कहीं ये देखिएगा कि इधर ऐसे गया है तो लोग सोच रहे हैं कि ये ज़्यादा काम किया है, ये फिर इसके बाद फिर ऐसा बाद, ऐसा नहीं, ये तीनों सेम काम किए हैं, ठीक, बी हो जाएगा आंसर इसका। डब्लू वन बराबर डब्लू टू बराबर डब्लू थ्री। अब यहाँ से मैथ और बायोलॉजी ऑप्शनल शुरुआत होता है, दोनों का मैं एक साथ बताते चलूंगा, मैथ का भी और बायोलॉजी का भी, ठीक। तो यहाँ पर निम्नलिखित समानांतर श्रेणी का दसवां पद क्या होगा, तो इसमें जो दसवां पद हो जाएगा निम्नलिखित समानांतर श्रेणी का, तो इसमें सबसे पहले डी जो आ जाएगा ये सात आ जाएगा, ठीक, और पहला पद वन हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों बगल में घर भर रहा है तो अगर थोड़ा दिक्कत होगा तो उसे मैनेज कीजिएगा, ठीक। मैं अब थोड़ा ऊंचा आवाज़ में बोल रहा हूँ। देखिए क्वेश्चन नंबर इकसठ है कि इसका दसवां पद क्या होगा, दसवां पद जो होगा ये क्या होगा ये आपको बताना है। तो यहाँ पर दसवां पद जो होगा ये जो हो जाएगा, मैं इसकी पहला पद जो हो जाएगा पहला हो जाएगा, और डी जो आएगा ये आपको सेवन आ जाएगा, ठीक। तो A plus N minus one into D, यही तो फॉर्मूला होता है अर्थमेटिक में, और दो दो क्वेश्चन इसी फार्मूला पर दिया था, ठीक। तो इसका अगर आंसर निकालिएगा कि अगला पद क्या होगा, इसकी दसवां पद क्या होगा, तो नौ इंटू सेवन यहाँ पर कर लीजिए तिरसठ और प्लस वन इसकी चौंसठ होगा। दसवां पद क्या होगा, चौंसठ होगा। A plus N minus one into D होता है ना जी। तो यहाँ पर एन जो है ये दसवां पूछ रहा है, तो यहाँ पर एन में से एक चल जाएगा, दसवां में से नौ हो जाएगा, यहाँ पर डी में सात में और एक जोड़ दीजिए इसकी, यहाँ पर एक पहला पद है, डिफरेंशियल डी है, तो ये आपको क्या हो जाएगा, चौंसठ हो जाएगा, नौ सते नौ शते आपको तिरसठ एक चौंसठ। यहाँ पर जो रूट वाला फार्मूला है बस याद होना चाहिए था आपको, रूट वाला ये फार्मूला याद है तो ये आपको धड़ल बन जाएगा। और इसमें जो नीचे आ जाएगा, जब यहाँ पर सी दिया है, क्योंकि नीचे ए आता है टू ए हो जाता है, लेकिन सी जब दिया है तो यहाँ से सी नीचे आ जाएगा, तो ए वाले तो पहले ही खत्म हो जाएंगे, ठीक। बचा ये दो ऑप्शन, ये दो ऑप्शन में आपको याद होना चाहिए कि अंदर जो होता है ये B square minus four A C कि B square plus four A C होता है तो माइनस फोर ए सी होता है, तो ऐसे कर कर आपका आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरसठ देखिए कि फॉर एवरी नेचुरल नंबर, अब यहाँ पर मैं पहले मैथ बता लेता हूँ, फिर उसके बाद बायोलॉजी भी बताते चलूँगा एक स्लाइड में। यहाँ पर देखिए कि ये बोल रहा है कि नेचुरल नंबर खाती ये वाला जो है ना इसमें क्या हो जाएगा, तो ये रख कर देखिए ये सब ऑलवेज आपको क्या आएगा, इसकी सम संख्या ही आएगा, सम संख्या आएगा, ठीक, ये ऑलवेज सम संख्या आएगा, इसमें रख कर देखिएगा तो, ठीक। आगे चलते हैं, अब इस इसे बनाइएगा ना तो ये क्वेश्चन बड़ा मस्त था। ये क्वेश्चन जो आपको बनाया था, ये जो भी बनाए होंगे इसका आंसर तीन आया था, तीन आना चाहिए, आर का वैल्यू तीन आएगा यहाँ पर, ये याद रखिएगा। और इसका जो पैंसठ है, पैंसठ का पूछ रहा था कि बी का मान ए के पद में, तो बी का मान ए के पद में निकालिएगा तो ग्यारह माइनस ए हो जाएगा, बी हो जाएगा इसका भी आंसर। अब यहाँ पर देखिए बायोलॉजी से बता दूं कि ये दिया हुआ है क्या कि ओरल पोलियो वैक्सीन का खोज किसने किया था, तो ओरल पोलियो जो वैक्सीन है इसका खोज अल्बर्ट बुश सोबिन ने किया था, अल्बर्ट बुश सेबिन ने किया, ठीक, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बासठ जो है कि कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना किसमें होता है, ठीक, तो ये कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना जो होता है ये आपको किसमें होता है, तो ये मस्तिष्क में होता है, ठीक, मस्तिष्क का पार्ट है। बासठ के आंसर आप लगाइएगा क्या, तो यहाँ पर बायोलॉजी वाला मैं बता रहा हूँ बायोलॉजी वालों के लिए, ठीक, तो ये, ये नहीं नहीं यहाँ पर देखिएगा कर्पोरा क्वाड्रिजिनिमना, ठीक, ये किसका भाग है ये पूछ रहा है, ठीक, सही बोला, ये आपको ब्रेन ही होगा, ये ब्रेन होना चाहिए, ठीक, कोई कन्फ्यूज़न आ गया था तो मैंने देख लिया, कन्फ्यूज़न में क्या आंसर बताना, ठीक, तो यहाँ पर ये याद रखिएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर तिरसठ देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तिरसठ क्या कह रहा है कि उत्तक में संवर्धन को विट्रो के उगाकर विषाणु मुक्त पादप तैयार किया जाता है। ये इंग्लिश में ही समझिए, in plant tissue culture is grown in vitro to obtain virus free plant. तो ये आपको किसमें, ये आपको बताना है, ये वाला क्वेश्चन थोड़ा सस्पेंस टाइप का है, ये आप खुद बताइएगा, ज़्यादातर इसमें आपको सीड्सिंग आना चाहिए, ठीक। ये देखिए ये वाला खुद आप सर्च कीजिएगा और देखिएगा इसके आंसर क्या आना चाहिए। बायोलॉजी वाला ये काफ़ी अंदर से क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर चौंसठ देखिए, क्वेश्चन नंबर चौंसठ है कि ग्रेगर जॉन मेंडल ने किस पर कार्य कर अनुवांशिकी के नियम प्रतिपादित किया, तो ये तो कोई भी लगा सकता है। तो ये जो आपको क्या था मटर के पौधे पर, मटर के, ठीक, तो चौंसठ के आंसर भी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंसठ देखिए कि प्रत्येक वृक्क में कौन जो वृक्क होता है इनमें अनेक निस्पंदन एक उपस्थित होते हैं, तो ये, ये आपको छोटी जो इकाई होती है ना, large number of filtration unit in kidney, ठीक, तो किडनी के जो सबसे छोटी छोटी इकाई जो होती है उसके सहायक होता है, इसे नेफ्रॉन कहा जाता है, ठीक, ये याद रखिएगा, नेफ्रॉन हो जाएगा इसके आंसर, नेफ्रॉन। तो फिर यहाँ से मैं आपको मैथ स्टार्ट करता हूँ, फिर उसके बाद मैं बायोलॉजी बताऊंगा। तो मैथ कहाँ तक पैंसठ, ये छाछठवां मैथ था, ये छाछठ मैथ था जो कि धारा के विपरीत और धारा के ये आपको प्रवाह वाला जो क्वेश्चन था नाव वाला में आता है, नाव और धारा में, तो इसमें अब निकालिएगा ना, ये पूछ रहा था किसका, तब नदी की वेग क्या होगा, तो ये विपरीत और बहाव की दिशा दोनों दिया है, तो ये आपको बाईस में से आपको बारह घटाकर वहाँ से पाँच से भागा कर दीजिए, यहाँ पर दो आ जाएगा, दो किलोमीटर प्रति घंटा आंसर आ जाएगा, ठीक, ये लगा लीजिएगा, इसका आंसर डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सड़सठ बनाइएगा, तो क्वेश्चन नंबर सड़सठ जब बनाइएगा ये डिवाइड कर कर, तो इसका जो बनेगा ना तो एक्स प्लस यहाँ पर टू आना चाहिए असल में, ठीक, तो यहाँ से अगर बात किया जाए तो दो ही आना चाहिए आपको शेषफल के रूप में, तो यहाँ से अगर बनाते हैं ये आपको भाग देकर तो ये आ जाना चाहिए। सड़सठ के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर बी हो जाएगा। वैसे भी एक्स बराबर अगर वन वैल्यू भी रखते हैं इसमें और भागा देते हैं एक्स के वैल्यू वन, तो यहाँ दो हो जाएगा, ये ये कट जाएगा यहाँ से और यहाँ से भी दो निकल कर आ जाएगा, ठीक, तो ये क्वेश्चन बनाइएगा, ये आंसर आ जाएगा दो। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी एट देखिए कि समानांतर श्रेणी में कितने पद हैं, देखिए लास्ट दिया है सिक्सटी एट और पूछ रहा है, तो ये डायरेक्ट ऑप्शन से ही उठा लीजिए। पहले हम क्या उठाते हैं, इक्कीस उठाते हैं, तो इक्कीस उठाएंगे तो ये देखिए पहला पद क्या दिया हुआ है, पाँच दिया है, ठीक, और यहाँ पर पूछ रहा है कि कितना होगा, ठीक, ये पूछ रहा है कि अगला कितना, अगला पद क्या होगा, ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। डिफरेंट कितना दे रहा है तो तीन का, तो ये आपको क्या हो जाएगा, जोड़ लीजिए, ये मान लीजिए इक्कीस पद होगा तो ये इक्कीस में से बीस तीन साठ और पाँच नहीं हो पाएगा, एक बाईस पद होगा। देखिए बाईस पद होगा तो बाईस इंटू थ्री कर दीजिए और प्लस फाइव कर दीजिए, बाईस इंटू थ्री नहीं बाईस माइनस वन और इंटू थ्री, क्योंकि एन माइनस वन होता है, तो यहाँ पर इक्कीस या तिरसठ और पाँच अड़सठ में इसकी आपको क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा बाईस पद, बाईस पद हो जाएंगे यहाँ पर, बाईस पद हो जाएंगे, ठीक। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन, देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन में यहाँ से पूछ रहा था के का वैल्यू, तो के का वैल्यू जब सिक्सटी नाइन में क्वेश्चन में निकालिएगा, ये देख लीजिए ये क्वेश्चन है, the distance between two point दिया है P and Q is now unit, then the value of K, K का वैल्यू पूछ रहा है, तो ये हो जाएगा आपको माइनस तीन, के का वैल्यू माइनस तीन निकल कर आ जाएगा यहाँ से। मैंने कल ही बोला था कि मैथ जितना आप लोग सोच रहे हैं ना उतना नहीं आने वाला है, मैथ आराम से आप कर सकते हैं। बीस आप जो बीस क्वेश्चन आया था ना तो धूमधाम से इसमें आपको सत्रह तो अठारह कर ही सकते थे। कि क्वेश्चन नंबर सत्तर देखिए, क्वेश्चन नंबर सत्तर है कि फाइंड the value of, इसका वैल्यू निकालना है, तो बस इसका वैल्यू निकालिएगा तो आराम से बन जाएगा। ये फार्मूला पर है, ठीक, ये A cube minus B cube के फार्मूला पर है, बस बैठा दीजिएगा फार्मूला, नीचे वाला पूरा कट जाएगा और ऊपर से क्या बच जाएगा, तो ऊपर से बच जाएगा आपको <coughs> ये सोलह माइनस टेन कर दीजिए तो छः आंसर निकल कर आ जाएगा, छः। अब देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर बायोलॉजी देखते हैं, छाछठ से बायोलॉजी स्टार्ट करते हैं। तो एक मानव युग्मनज में होता है, तो एक मानव युग्मनज में क्या होता है, देखिए मैथ करा देता हूँ फिर उसके बाद बायोलॉजी करा देता हूँ, तो आप मिलाते चलिएगा। तो एक मानव युग्मनज में होता है जो, ये क्या होता है आपको बताना है, तो ये, ये कैसा होता है ये आपको बताना है, ठीक। जो आपको ह्यूमन जाइगोट होता है ये कैसा होता है, तो ये तो सभी लोग आप जानते ही होंगे, इसमें क्या बताना है, ठीक। इसका हो जाएगा छाछठ के आंसर यहाँ पर डी, यहाँ पर क्या हो जाएगा छाछठ के आंसर बी हो जाएगा, बी यहाँ पर होगा डिप्लॉयड, मीन्स दुगुणित होता है। Question number six, sixty seven देखिए कि यहाँ पर देखिए ये दे रहा है क्या कि कोशिकांग में डीएनए होता है, तो ज़्यादातर देखिएगा ना कोशिकांग में डीएनए कहाँ होता है, तो केंद्रक में, न्यूक्लियस में होता है, ठीक। ये सड़सठ के answer C. Question number sixty eight देखिए, the theory of natural selection जो दिया गया था, मीन्स की प्राकृतिक चयन सिद्धांत जो दिया गया था यह महान वैज्ञानिक डार्विन द्वारा दिया गया था। सिक्सटी एट का आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर आपको चार्ल्स डार्विन, ठीक है, ये याद रखिएगा। सिक्सटी नाइन देखिए कि water loss from leaves through stomata is called का क्या कहलाता है, तो ये जो कहलाता है कि अगर बोल रहा है कि पत्तियों के रंध्र द्वारा जल की क्षति कहलाती है, ये क्या कहलाती है, तो ये कहलाती है वाष्पोत्सर्जन। तो 69 का आंसर क्या हो जाएगा, ये आपको ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्तर देखिए, ये, ये तो मैंने बार बार हर वीडियो में भी आपको बताते भी चलता था कि कोशिका मिलकर बनाते हैं उत्तक, उत्तक मिलकर अंग बनाते हैं, अंग मिलकर पूरे शरीर प्रणाली बनाते हैं, ठीक। तो यहाँ पर आप देखिए ये क्या हो जाएगा, इसका आंसर कोशिका, उत्तक, अंग और अंग प्रणाली, ये इसका आंसर हो जाएगा बी। आगे चलते फिर मैथ यहाँ से स्टार्ट करते हैं। मैथ कहाँ तक छोड़े थे, सत्तर, इकहत्तर यहाँ पर ये देखिए एक ही आ गया, दो बार ये आ गया, ठीक, यहाँ से इकहत्तर स्टार्ट होता है, ठीक। तो इकहत्तर में देखिए सबसे पहले मैथ में बता देता हूँ कि ये जो दिया है क्वेश्चन कि एक सौ साठ रुपये में नब्बे पोल बेचने पर एक व्यक्ति को बीस परसेंट की हानि होती है, तो छियानवे रुपये में बेचने पर उस पेन को कितने बीस परसेंट का लाभ होगा, तो ये छत्तीस पेन, कितने पेन बेचेगा छियानवे रुपया में कि बीस परसेंट का लाभ हो तो छत्तीस पेन बेचेगा, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर बहत्तर देखिए, क्वेश्चन नंबर बहत्तर है कि एक मिश्र धातु तीस परसेंट ताम्र और पैंतालीस परसेंट निकल और तथा शेष जिंक से बनी है, तो चार छः सौ चालीस ग्राम मिश्र धातु में जिंक, तो जिंक यहाँ पर देखिए ये आपको कितना हो गया, तीस तीस साठ और पंद्रह पचहत्तर हो गया, तो पच्चीस परसेंट, तो पच्चीस परसेंट आपको छः सौ चालीस का पच्चीस परसेंट निकाल कर बन जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा, सोलह चौके चौंसठ में इसकी एक सौ साठ ग्राम आ जाएगा। जिंक का यहाँ पर पूछ रहा है प्रतिशत, तो एक सौ साठ ग्राम हो जाएगा, क्योंकि पच्चीस परसेंट था तो छः सौ चालीस का निकाल लीजिए। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर देखिए, क्वेश्चन नंबर तिहत्तर अगर बनाए होंगे तो ये अच्छे से बन गया होगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर के का वैल्यू पूछ रहा है तो के का वैल्यू माइनस वन आ जाएगा, के का वैल्यू माइनस वन आ जाएगा। ये बनाए होंगे, वीडियो रोक कर बना सकते हैं। कोई क्वेश्चन नंबर चौहत्तर देखिए, क्वेश्चन नंबर चौहत्तर की एक कक्षा में पचास विद्यार्थी का औसत अंकन करना इतना है, ठीक, और कालांतर में यह पाया जाता है कि एक विद्यार्थी के अंक त्रुटिपूर्ण तेईस के स्थान पर बत्तीस लिख दिए गए हैं, तो कक्षा में सही अंक क्या है, तो तेईस के स्थान पर जब बत्तीस लिख दिए गए हैं, मीन्स की बढ़ाकर लिखा गया है, तो जो बढ़ाया है उसे घटा देना है, तो बत्तीस में पहले आपको क्या करना है, देखना है कि तेईस से कितना बढ़ाकर, तो नौ बढ़ाकर लिखा है, नौ में पचास से भागा दे देना है, और नौ में पचास से भागा दीजिएगा तो one point I think eight आना चाहिए, पॉइंट वन एट आना चाहिए, और इसे आपको क्या करना है, यहाँ से घटा देना है, इसमें से बाईस पॉइंट पाँच से आप घटा दीजिएगा जो बढ़ा हुआ है, ठीक, तो ये आपको निकल कर आ जाएगा। तो इसका निकल जो, जो जैसे बनाइएगा निकल कर आ जाएगा बत्तीस पॉइंट बत्तीस, बाईस पॉइंट बत्तीस, माफ़ कीजिएगा बत्तीस पॉइंट नहीं, बाईस पॉइंट बत्तीस, यहाँ पर देखिए ये वाला डी वाला आंसर आ जाएगा निकल कर, ठीक, तो ये आपको बना लेना है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पचहत्तर देखिए, क्वेश्चन नंबर पचहत्तर क्या कह रहा है ये कि find the value of, find the value of ये दिया हुआ है, ठीक, तो ये आपको क्या करना है, ये आपको नीचे चला जाएगा, सेक जो हो जाएगा कॉस में कॉस फिफ्टी हो जाएगा, और इसे साइन में बदल दीजिए नाइन्टी माइनस थीटा कर कर, तो ये एक यहाँ से निकल जाएगा और एक यहाँ से निकल जाएगा, इसकी टोटल मिलाकर दो हो जाएगा, तो पचहत्तर के आंसर क्या हो जाएगा, ए, ए हो जाएगा। अब यहाँ से बायोलॉजी देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर के बायोलॉजी क्या है कि कोशिकांग में कोशिका के आत्महत्या की थैली, ये तो मास्टर वीडियो में मैं कराया था, ये आपको लाइसोसोम को बोला जाता है आत्महत्या की थैली। जीव कृमि या एकोनर्म किसका साधारण भाषा में नाम है, ठीक, ये बताना है, ये किसका साधारण भाषा में नाम है, तो ये, ये जो नाम हो जाएगा ये हो जाएगा आपका बेलोनोलोसस, ये याद रखिएगा, ए हो जाएगा इसका आंसर, बहत्तर का ए आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर देखिए, क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है कि कायरोपेट्रोफिली, कायरोपेट्रोफिली जो है ये फूलों में परागकण किसके द्वारा जाता है, ये किसके द्वारा जाता है ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, तो ये जो जाता है, अब देखिए एक मिनट, हाँ ये देखिए ये जो जाता है ये क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, ये आपको चमगादड़ द्वारा जाता है, ठीक, तिहत्तर का सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर देखिए, क्वेश्चन नंबर चौहत्तर क्या है, यहाँ पर देखिए कि जीन अभियांत्रिक में जीन का क्या किया जाता है, ये बहुत लोगों से गलत क्वेश्चन हुआ होगा, ये यूपीएससी में भी क्वेश्चन पूछा हुआ था पिछले साल। तो जीन अभियांत्रिक में जीन का क्या किया जाता है ये आपको बताना है। तो ये जो होता है ये मैनिपुलेशन किया जाता है, मैनिपुलेशन, ये याद रखिएगा, मैनिपुलेट चेंजिंग किया जाता है। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर देखिए यहाँ पर कि इसमें कौन से ग्रीन हाउस गैस है, तो ये आपको ऑलवेज पता होना चाहिए कि कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन जो है ये एक प्रमुख ग्रीन हाउस गैस है, ठीक। तो यहाँ पर कार्बन और मीथेन हो जाएगा, पचहत्तर के आंसर सी। अब यहाँ से फिर मैथ स्टार्ट हम करते हैं, पचहत्तर देखिए यहाँ पर छिहत्तर आएगा, देखिए कुछ छिहत्तर का क्वेश्चन यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ पर देखिए हिंदी में दिया हुआ है, यहाँ पर देखिए छिहत्तर का दिया है कि ये जो आपको दिया हुआ था बिंदु दिया हुआ था तीन, और पूछ रहा था कि इस शीर्ष बिंदु से जो बनेगा वो कौन सा त्रिभुज बनेगा, तो ये समकोण त्रिभुज बनेगा, कौन समकोण त्रिभुज बनेगा, ये याद रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, क्वेश्चन नंबर सतहत्तर ये देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सतहत्तर खुद मिलाइएगा क्योंकि ये इसे हम नहीं देखे, और क्वेश्चन नंबर सतहत्तर आपको खुद ही बनाना है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अठहत्तर देखिए, क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है कि निम्नलिखित में कौन एक भिन्न सबसे छोटी है, तो सबसे छोटी जो हो जाएगी ये आपको सेवन बाई नाइन हो जाएगा। कुल पॉइंट एट में आ रहा है, ये सब पॉइंट एट में आएगा, लेकिन ये पॉइंट सेवन में आएगा, ठीक। तो ये पॉइंट सेवन छोटा हो जाता है पॉइंट एट से, तो ये हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनासी है, यहाँ पर देखिए कि कोई है कि एक थैला में एक रुपया पचास पैसे और दस पैसे के सिक्के जो कि एक सौ सतासी रुपया है, तीन चार पाँच अनुपात में रखे हैं, तब पचास पैसे के सिक्के कितना हो जाएगा, तो इसे बनाइएगा, इसका निकल कर आ जाएगा पचास पैसे के सिक्के का एक सौ छत्तीस, ठीक, ये याद रखिएगा सिक्कों की संख्या। आगे चलते क्वेश्चन नंबर अस्सी देखिए, क्वेश्चन नंबर अस्सी क्या कह रहा है कि प्रथम पचास प्राकृतिक संख्याओं के एक संख्या को याचित किया जाता है, इसकी प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है कि पचास नेचुरल संख्या में से ऐसा कौन सा प्रोबेबिलिटी है जो कि मल्टीपल होना चाहिए तीन और चार, क्योंकि तीन और चार का गुणज होना चाहिए, इसका परीक्षा बताना है। तो जैसे कि तीन और चार का गुणज बारह हो सकता है, चौबीस हो सकता है, छत्तीस हो सकता है, ठीक, और अड़तालीस हो सकता है, यही तो हो सकता है। तो चार बटा में ये आपको टोटल पचास संख्या, तो ये आपको दो, ये पच्चीस, दो बटा में पच्चीस आ जाना चाहिए, इसका आंसर क्या हो जाएगा दो बटा में पच्चीस, ठीक। आगे चलते हैं, यहाँ पर बायोलॉजी का मैं क्वेश्चन करा दूं यहाँ से, ये जो क्वेश्चन कितना था पचहत्तर था, तो छिहत्तर में क्वेश्चन क्या था कि निम्नलिखित में कौन से जीव समूह भूमि का उर्वरक बढ़ाने में सहायता होता है, सहायता करती है, तो ये साइनोबैक्टीरिया सहायता करती है उर्वरकता बढ़ाने में। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर देखिए कि पौधे में द्वितीयक वृद्धि के लिए उत्तरदायी है उत्तक, तो द्वितीयक वृद्धि के लिए उत्तरदायी उत्तक कौन सा है ये आपको बताना है, तो ये एक आपको कौन सा है ये आपको बताना है, ठीक। द्वितीयक वृद्धि के लिए इसमें से कौन से आपको उत्तर उत्तरदायी उत्तक है, तो ये हो जाएगा एधा, यहाँ पर दिया है ना, यहाँ पर लाइसिस। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखिए कुछ, ये देखिए यहाँ से ये ये जो ये था, ये दूसरा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन नंबर सतहत्तर ऊपर था कि कौन से आपको सेकेंडरी ग्रोथ प्लांट के लिए इसकी द्वितीय वृद्धि के लिए उत्तरदायी है, तो इसमें तो आप आंसर जो हो जाएगा ये सतहत्तर का आंसर आप लगाइएगा, तो इसके में हो जाएगा एधा तो होगा ही हिंदी में, इसका नाम है इंग्लिश में कैम्बियम, ये याद रखिएगा। सतहत्तर का आंसर ए हो जाएगा। अब आगे, आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अठहत्तर देखिए, क्वेश्चन नंबर अठहत्तर के जब न्यूक्लिक अम्ल एंजाइम की तरह व्यवहार करता है तो कहलाता है, जब न्यूक्लिक अम्ल एंजाइम की तरह व्यवहार करता है तो वो राइ राइबोजाइम कहलाता है, राइबोजाइम कहलाता है, ठीक। अठहत्तर का आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनासी देख लेते हैं, यहाँ से ये दिया हुआ है कि वो वह कार्बोहाइड्रेट जिनमें बढ़ते क्रम में कार्बन परमाणु है, तो जिनमें बढ़ते क्रम में कार्बन परमाणु है, इसका आंसर क्या हो जाएगा उनासी के, तो एरिथ्रोज, जाइलोज और मैनोज, ये हो जाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर अस्सी देखते हैं, और आज का लास्ट क्वेश्चन है ये बायोलॉजी का कि निम्नलिखित में कौन सा कार्बोहाइड्रेट जंतुओं में भंडार माना जाता है, तो जंतुओं में जो कार्बोहाइड्रेट का भंडार माना जाता है ये ग्लाइकोजोन हो जाएगा। जंतुओं में पूछ रहा है, यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जंतुओं में भंडार माना जाता है कार्बोहाइड्रेट तो ग्लाइकोजोन में, ठीक। तो ये याद रखिएगा, अस्सी का आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर डी हो जाएगा। चलिए अब आगे की तरफ क्वेश्चन देखते हैं। अब यहाँ से हिंदी का क्वेश्चन स्टार्ट होता है, तो हिंदी में जो भी अच्छे से किए होंगे तो अच्छा मार्क्स आएगा उनका। निम्नलिखित में चीर का विलोम शब्द कौन है, तो चीर देखिए, अगर चीर का विलोम शब्द देखिएगा तो इसमें अचल हो जाना चाहिए, ठीक। बाकी अपने ऊपर है आप क्या लगाते हैं, ठीक। यहाँ पर तो मेरे हिसाब से अचल ही होना चाहिए कि नवीन का पुराना हो जाता है, जड़ और स्थिर एक ही आपको इंगित कर रहा है जो कि चीर का ही इंगित कर रहा है, ठीक। तो ये आपको देख लेना है। क्वेश्चन नंबर बयासी है, यहाँ पर देखिए कि निम्नलिखित में से निश्चित पर, पर, परिमाणवाचक विशेषण, मैंने विशेषण पढ़ाया था तो ये बताया था कि निश्चित में निश्चित होना चाहिए, वो दिया हो, जैसे दो किलो घी, ये निश्चित बता रहा है दो किलो, ठीक।
क्वेश्चन नंबर तिरासी है कि इसमें से सही शब्द कौन है, तो आपको यहाँ पर क्या है कि ये समय और काल दोनों दिया है, तो वो दोनों में से एक निकाल देना, क्योंकि काल ही समय एक तरफ से है, तो यहाँ पर आराम से ये बना सकते थे कि वो क्या था, ये तिरासी क्वेश्चन नंबर बनाइएगा तो क्या होगा, वह सायकाल घूमने जाता है, वो शाम काल जो है वो घूमने जाता है। अब यहाँ पर समय लगा देना एक उचित नहीं है, ठीक। तिरासी के आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौरासी के निम्नलिखित में भद्र शब्द का तद्भव रूप, तो भद्र शब्द का मुझे लगता है सब लोग लगभग लगभग गलत किए होंगे, भला होगा, भद्र का भला होता है, ये याद रखिएगा। चौरासी का आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। सभी लोग भद्दा लगाए होंगे, नहीं भला होगा यहाँ पर, ठीक। सोना, धतूरा, गेहूँ, पलाश अनाथक शब्द के लिए निम्नलिखित में एक शब्द क्या है, तो सोना, धतूरा, गेहूँ, पलाश के लिए अनेक शब्द, ये इसकी एक शब्द जो होगा ये अलग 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 शब्दों के लिए कनक होगा। कनक में सोना भी, धतूरा भी, गेहूँ और पलाश के लिए भी उपयोग किया जाता है, तो कनक होगा। क्वेश्चन नंबर 86 है कि निम्नलिखित में से पंडित का प्रवाची शब्द है, तो पंडित का जो प्रवाची शब्द होगा ये होगा आपको कौन, तो कोविद होगा, मनीषी होगा, प्राज्ञ होगा, बिच, बिच, विचक्षण होगा, ठीक, ये याद रखिएगा, ये डी हो जाएगा इसका। क्वेश्चन देखिए यहाँ से पढ़कर ये आपको लगाना था हिंदी वाला, यहाँ पर हम रोक देते हैं, आप पढ़ सकते हैं अगर आप देख कर लगाना चाहते हैं तो। अब यहाँ से मैं बताता हूँ 87 से आंसर। समाज में अमानवीय प्रवृत्ति का बोलबाला कब हो जाता है, तो ये बताना है समाज में अमानवीय प्रवृत्ति का बोलबाला कब हो जाता है, जब हम कर्तव्यों की अपेक्षा अधिकारों पर ज़्यादा बल देने लगते हैं, ठीक, ये याद रखिएगा, बी हो जाएगा। अनास्था शब्द का विलोम आस्था हो जाएगा, ठीक। जीवन मूल्यों के बारे में क्या सच नहीं है, जीवन मूल्यों के बारे में क्या सच नहीं है ये आपको बताना है, जीवन मूल्यों के बारे में क्या सच नहीं है, सच नहीं है ये जो हो जाएगा इसमें से आप देखिएगा कि समाज का अधिकार, समाज का अधिकार सच नहीं है, क्योंकि ये तीनों यहाँ पर दिया हुआ है जीवन मूल्य के बारे में। कहाँ पर, यहाँ पर देखिए कि जो होगा यहाँ पर जीवन मूल्यों के किसी समाज की न्यू ईट है, समाज का मेरुदंड और समाज का आदर्श, ये तीनों दिया है, ठीक, लेकिन ये आपको जो नहीं दिया है कौन, तो समाज का अधिकार, तो ये आंसर हो जाएगा कौन सच नहीं है, तो समाज का अधिकार। क्वेश्चन नंबर नब्बे देखिए, क्वेश्चन नंबर नब्बे क्या है कि मनुष्य के अस्तित्व कब खतरे में पड़ जाता है, तो मनुष्य के जो अस्तित्व है ये कब कबड़े खपड़े में खतरे में पड़ जाता है, तो समाज का अस्तित्व समाप्त होने पर, समाज का अगर अस्तित्व समाप्त होता है तो मनुष्य का भी अस्तित्व खतरे में पड़ जाएगा, ठीक। ये आपको पैसेज पढ़कर लगाना था तो नब्बे का सी हो जाएगा। अब यहाँ से इंग्लिश दिया था, इंग्लिश का पैसेज दिया था, यहाँ से भी चार से पाँच क्वेश्चन थे पैसेज से, तो यहाँ से जो सुटेबल लगेगा वो मैं आपको बताते चलता हूँ कि why does the author consider the search of for the imaginary elixir for a life in vain, ठीक। तो इसका आंसर जो होना चाहिए, इसका सटीक आंसर जो होना चाहिए मैं आपको बता रहा हूँ, ये होना चाहिए because the elixir of life lies near our hands and is is very common, ठीक, ये इसका आंसर होना चाहिए, ठीक। बाकी है कि बानवे है कि what does बिलोइंग मीन, तो इस, इसके, इसके मतलब पूछ रहा है कि इसका मतलब क्या होगा, तो इसका मतलब हो जाना चाहिए रिक्लाइनिंग, ठीक, ये याद रखिएगा, डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरानवे है कि what does the work speak, speak यहाँ पर देखिए ये जो दिया है स्पेक दिया हुआ, इसके मतलब क्या होता है, पैसेज में जो दिया हुआ है, तो इसका होगा मतलब होगा a very small spot, a very small spot हो जाएगा, ठीक, ये याद रखिएगा।
ए वेरी स्मॉल, तिरानवे के आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन है आपको चौरानवे कि what what according to the author is divine, divine Amrita क्या है? तो ये एक वाटर है। डिवाइन अमृता क्या है ऑथर के अनुसार? तो वाटर। ठीक, क्वेश्चन नंबर चौरानवे देखिए कि choose of the following option in the below, means की इसका साइनोनिम बताना था समानार्थक, तो प्रेज का क्या हो जाता है? एडमायर हो जाता है, दोनों का मतलब प्रशंसा करना होता है। ठीक, पंचानवे के डी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियानवे देखिए, क्वेश्चन नंबर छियानवे क्या था कि care would a little care, यहाँ पर क्या होगा? A little care would have prevent the accident. ठीक, तो यहाँ पर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर संतानवे है कि टैक्सी, तो द टैक्सी ब्रोकन डाउन, यहाँ पर क्या हो जाएगा? ब्रोकन डाउन हो जाएगा। On the way of the airport I thought I nearly missed my flight. ठीक, तो ये हो जाएगा ब्रोकन डाउन। और लास्ट जो सेकंड लास्ट क्वेश्चन है अंठानवे देखिए यहाँ पर क्या क्वेश्चन है कि he is unable to read and write, उसके लिए वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन क्या हो जाएगा? तो इलिटरेट। इलिटरेट को क्या कहा, वो पढ़ नहीं और लिख भी नहीं सकता, उसे इलिटरेट कहा जाता है। और निन्यानवे जो क्वेश्चन था कि अगर लिस्ट ऑफ आइटम हो business, business to be trans transacted in meeting, तो इसे एजेंडा बोला जाता है। कोई भी एजेंडे पर तो मीटिंग में बात होता है, तो एजेंडा हो जाएगा। निन्यानवे के आंसर भी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सौ और आज का लास्ट क्वेश्चन देखिए कि इस यहाँ पर आपको क्या सफिक्स जोड़कर ये बताना था, तो यूज में फुल जोड़ दीजिएगा, तो यूजफुल, ये बिहार पुलिस में भी क्वेश्चन पूछा हुआ था। ठीक, तो सौ के आंसर क्या हो जाएगा? यूजफुल हो जाएगा, मीन्स की ए हो जाएगा, फुल जोड़ना है आपको, यूजफुल हो जाएगा। ठीक, अब यहाँ से सौ क्वेश्चन था, ये कितना आपने सही किया ये बताना है। अगर कोई क्वेश्चन में डाउट है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, जो क्वेश्चन मैंने पूछा वो बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में, मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। और कितना आपने क्वेश्चन किया सही, कितना गलत, ये भी आप बता सकते हैं। एक क्वेश्चन पर आपको चार नंबर मिलेगा, इसके टोटल सौ क्वेश्चन है तो चार सौ मार्क्स का होता है, और एक निगेटिव वन थर्ड है, यहाँ पर ध्यान में रखिएगा। तो अगर मान लीजिए कि आप क्वेश्चन कितना किए हैं उसके अकॉर्डिंग ही मैं आपको कट ऑफ बताऊंगा, क्योंकि बहुत कम सीट है और अच्छा खासा लड़के अपीयर होकर इस एग्जाम में दिए हैं, लेकिन पेपर का लेवल बहुत ही अच्छा था, आप लोग बहुत खुश होंगे अगर अच्छे से तैयारी कर कर गए होंगे तो। ठीक, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।